तो क्या हो जब कोई अपने मेडिकल स्टेडी को गलत तरीके से इस्तमाल करें, पेसों के लिए लोगों के जान बचाने से जदा, वो जान लेने का काम करें, तो आज की कहानी इन सभी बातों के उपर दिखाए जाएगी अगर आप पहले बार इस चैनल पर आएं, तो चैनल को सबस्क्राइब करके जरूर जाना वो लड़की को इलाज के लिए अपने साथ ले जाते हैं, और उनकी पॉलिसी का भाना बना कर वो लड़की की बएफरेंट को उसके सात में आने नहीं देते हैं एंबुलेंस के अंदर जेफरी उस लड़की से कुछ हेल्थ रिलेटेड कोशन पूछ रहा था और कुछ देर में उसे एनस्टेसा देकर ब्योश कर देते हैं फिर वो उस लड़की को अपनी सिक्रेट लोकेशन मिलाकर उसकी बॉड़ी की सर्जेरी करते हैं और उसकी बॉड़ी के कुछ औरगन्स को एक डॉक्टर के पास में बेचे देते हैं असल में दोनों भाई बलेक मार्गेट में बॉड़ी के औरगन्स को बेचते थे और इन सब में वे दोनों बहुत अच्छे पेसे कमा रहे थे जेफरी फिर उस लड़की के सोचल मीडिय अकॉंट में ये मेसेज डाल दिता है कि वो सबको छोड़कर भूत दूर जा रही है और जेफरी यहाँ पर मासूम और छोटे बच्चे जैसा था जिसे अपना भाई कोरी अपने हिसाब से कंट्रूल करता था अब अकले दिन सिंडी नाम की एक लड़की अपना दोस्तों के साथ में जंगल में गूम रही थी तब एक पत्थर से टकराने पर सिंडी के पेर पर चोट लगती है और तब वे लोग इमर्जेंसी नमबर पर कॉल लगाते हैं कुछ समय के बाद में वहाँ पर कॉरी और जेफरी आते हैं और सिंडी के फ्रेंड को वही पर छोड़कर सिंडी को अकेले ही एम्बूलेंस प्ले जाते हैं एम्बूलेंस में कुछ हेल्थ रिलेटेड कोशन पूछ कर जेफरी उसे फिर से एनस्टी सा देकर बेहोश कर देता है लेकिन लोकेशन में लाने के बाद में कॉरी सिंडी को देखकर उसके सरजरी नहीं कर पाता है जेफिरी उसे कुछ समय के बाद में उसके सर्जरी करने के लिए सला देता है और कॉरी भी इस बात को मान जाता है कुछ समय के बाद में सिंडी होश में आती है तो खुत को नेकट पाती है वहाँ पर वो CCDV कैमेरे को भी नोटिस करती है और मदद के लिए चिलाती भी है लेकिन उसे इसका कोई भी फाइदा नहीं होता है वहीं पर पढ़न कुछ कपलों को बहुत पहन लेती है और कुछ समय के बाद में कोरी वहाँ पर खाना लिकर आता है लेकिन सिंडी उस खाने को फेक देती है गुसे में कोरी सिंडी को हरस करने लगता है और तबी सिंडी उसके फेस पर लाथ मारकर उसे खुद से दूर कर देती है कोरी उसे धमकी देकर वहाँ से चला जाता है और कुछ समय के बाद में जेफरी वहाँ पर आकर सिंडी के घाव को साफ करने लगता है उसे समय सिंडी की आँके कुलती है और वो जेफरी को धक्का मार कर खुद से दूर कर देती है जेफरी उसे समझाता है कि वो बस उसके घाव को साफ कर रहा है लेकिन वो उस पर गुस्सा करके उसे वहाँ से बगा देती है उसके जाने के बाद में सिंडी जमीन पर पढ़ा हुआ खाना खाना लगती है वो CCTV केमरे में सिंडी की यह हदाता देखे कर कोरी बहुत खुश हो रहा था कुछ समय के बाद में कोरी सिंडी के पेर को चेक करने आया था लेकिन वो और भी बुरी तरीके से सिंडी के पेर को डिसलोकेट कर देता है ताकि वो वहाँ से भाग नहीं सके सिंडी बहुत दर्द में थी तो कोरी उसे एक डिल करता है कि अगर वो उसके साधी बात मानेगी तो वो उसे पेंट किलर दे देंगे जिससे कि उसे और दर्द महसुस नहीं होगा सिंडी इस बात को मान लेती है और कोरी उसे पेंट किलर दे देता है लेकिन वो पेंट किलर नहीं बलकि भ्योशी के दवाई थी जिससे पीते ही सिंडी भ्योश हो जाती है होश में आने के बाद में वो देखती है कि कोरी उसका रिप कर रहा है वो सिंडी में इतनी दाकत नहीं थी कि वो कोरी से लड़ सके वो हार मान लेती है और उनके हर बात को मानने के राज़ी हो जाती है ताकि वो उसे नहीं मारे रात को जेफरी एक फोटो को देख रह था और फोटो में मुँझूद लड़की सिंडी के तरह दिख रही थी कोरी जेफरी के पास लगए उसे कमफ़ट करता है और फिर कोरी सिंडी के लिख खाना लता है और दोनों की बीच में human organ के business को लेकर बाते हो रही थी कोरी के मताबिक वो इस से बहुत सारे लोगों की जान बचा रहा है और सिंडी यहाँ पर कोरी को challenge करती है कि वो उसके भाई को उसके एक खिलाफ कर देगी इस बात को ignore करके कोरी वहाँ से चला जाता है और अगले दिन सिंडी जब कपने बदल रही थी तो उस समय वहाँ पर जेफरी आता है जो के सिंडी को naked देखकर uncomfortable feel कर रहा था सिंडी उसके पास आकर उसे seduce करने लगती है लेकिन जेफरी वहाँ से भाग जाता है और ये सारी बाते कोरी CCTV केमरा में देख रहा था लेकिन जेफरी की loyalty चेक करने के लिए वह उसे कुछ नहीं कहता है अब इदर जेफरी उसके बेट पर भी सिंडी के बारे में ही सोच रहा था और अगली सुबह जेफरी सिंडी के लिए बहुत ही अच्छा breakfast बना रहा था जिससे देखे कर कोरी उसे बताता है कि वो जल्दी ही सिंडी की सरजरी करने वाले है जिससे सुनकर जेफरी को बहुत बुरा लगता है कोरी खुद सिंडी के लिए breakfast लेकर जाता है और उससे कुछ health related question पूछता है सिंडी उसका सवलाव को जवाब तो दे देती है लेकिन कोरी को बहुत गल्या भी देती है और इस वज़े से बिना कुछ बोले कोरी वहाँ से चला जाता है कुछ समय के बाद में वहाँ पर जेफरी आता है और सिंडी अपनी बातों में उससे फसाने लगती है और दोनों वहाँ पर intimate होते हैं सिंडी को जादा करीब आता देखकर कोरी जेफरी को समझाता है कि सिंडी यहाँ से बाहर निकलने के लिए उसका समत में बस ये नाटक कर रही है लेकिन जेफरी कोरी की बातों पर यकीन नहीं करता है और वो कोरी से ही जगड़ा करने लगता है क्योंकि जेफरी नहीं चाता था कि उनकी बेहन होप की तरह ही सिंडी मारी जाए कोरी किसी तरह जेफरी को शांत करता है वो दिन पदिन जेफरी और सिंडी करीब आ रहे थे जेफरी सिंडी को उनकी बेहन होप के बारे में बताता है कि उनके पेरेंट की मौत के बाद वे सभी एक साथ रहा करते थे लेकिन कुछ समय के बाद में कोरी और लड़कियों को गर पर लाने लगा था जिसकी वज़े से होप डिप्रेशन में चली गई थी और उसकी मौत होगी थी सिंडी बिल्कुल होप की तरह ही दिखाए देती है और इसलिए उन लोगों ने अभी तक सिंडी को नहीं मारा है कोरी वहाँ पे आकर जेफरी को काम के लिए वहाँ से ले जाता है और कुछ समय के बाद में अपने साथ एक ब्योंच लड़का लाकर वह लोग वापस आते हैं कोरी सिंडी को रूम के कोने में बान देता है और फिर लड़के के होश में आने के बाद में जिन्दा ही उसकी सर्जिर करने लगता है सिंडी उनको ऐसा करने से मना कर रही थी लेकिन विलोग उसकी बातों को इग्नोर कर रहे थे अब कुछी समय में वो लगा तरब तरब कर मार जाता है और काम खतम होने के बाद में कोरी सिंडी से कहता है कि वो अब से उसी के सामने दूसरे लोगों के सर्जिर करेगा कुछ देर के बाद जेफरी सिंडी के लेक खाना लाता है और यहाँ पर सिंडी जेफरी को मना लेती है अपने भाई को छोड़कर उसके साथ में भागने के लिए सिंडिय के प्यार में जेफरी उसके सारी बाते मान रहा था कॉरी को सिसी टिवी केमरे में देखे कर बहुत ज़umbles आता है और वो एक आईड़ी निकलता है और जेफरी को समौन लाने के लिए मारकेट में भेज देता है वो सिंधी के पास आकर उसे कहता है कि उसीने उनकी बैंन adop को जहर देकर मार डाला था और ये सुनकर तो सिंधी बहुँच चदर डर जाती है कोरी एक guest release करता है जिससे के सिंधी बहुँश हो जाती है और उस सिंधी के होट और उसके private part को सिल देता है जेफरी के आने के बाद में वो सिंडी की यह हलात देखकर बहुत जादा गुस्सा होता है कोरी उसे समझा रहा था कि सिंडी उसे बातों में अफसा रही है लेकिन जेफरी गुस्से में केरी को मार मार कर भ्योश कर देता है अब कुछ समय के बाद में दोनों भाईयों को होश आता है और कूरी जेफरी को शांट करके उसे कमफ़र्ट करता है अब एक दिन एक लड़की उटें के पास में कौल करके मदद माँगती है और दोनों उसी लोकेशन में उस लड़की की मदद करने के ले जाते हैं अचानक वो लड़की और उसके सभी दोस्त मिलकर उनको इलेक्टरिक शोप देकर भ्योश कर देते हैं और वे सभी सिंधी के ही दोस्त थे होश में आने के बाद में कुरी देखता है कि उसी लोकेशन में उसको और उसके भाई जेफरी को बांत कर रखा गया है कोरी सिंडी से रिक्वेस्ट करता है कि वो उसके भाई को छोड़ दे वो सिंडी के मताबिक तो उसने कभी जेफरी से प्यार नहीं किया था सिंडी अपने साथ में कुछ बचर्स याने की कसाई को भी लाई थी तैकि वे सभी कोरी की बोड़ी को जेफरी के समने टूकले टूकले करते हैं अब उसे समय उस घर से बाहर वही डीलर आता है और वो सिंदी को और्गें के बदले में बहुत सारे पेसो ऐफर करता है सिंदी उसे वही पर कुछ दोगने को कहती है और अंदर आकर वो अपने दोस्तों और बचर के साथ में मिलकर कोरी के ओर्गन निकलकर उस डीलर को पेसों के बदले में बेच देती है और इसी के साथ में ये मूवे ये प्रेंड होती है दोस्तों कुरी और जेफری दोनों इसे बाइते जो की इमरिजेनसी नमबर को हैप करके उस पर आने ओने काल को ट्रेक करके लोगों के इलाज के बाढने उने किड्नियप करके उनके और्गन को निकालते हैं और फिर उसे बलेक मारकेट में बेज़ देते हैं उन्हें एक दिन सिंडी मिली थी लेकिन सिंडी उनकी मरी हुई बेहन होप की तरह दिखाए देती थी और इस वज़े से वे लोग उसे नहीं मार पाए और इसी मौके का फाइदा उठा कर सिंडी वहां से भाग गई और एक साल की बाद में उनकी तरीके से उनको सजा दी दूसरों की बोड़ी के औरगन बेचने वाले लोगे के औरगन हैं बलेक मार्केट में बिख गए कोरी ने अपनी बेहन होप को इसलिए मार था क्योंकि वो उसके काम और उसकी गर्ट्रेंड्स के बीच में धकल देती थी वो इतना दरिंदा था कि उसने अपनी बेहन को भी नहीं छोड़ा तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करकर जुरू बताना और हाँ अगर आपने चैनल को सब्स्क्राइब नहीं किया है तो सब्स्क्राइब जुरू कर लेना क्योंकि मैं आपके लिए बूती इंटरस्टिंग वीडियो लेकर आने वाला हूँ